हेलो दोस्तों आज है हमारे पास एक प्रेजर कुकर गाइशर यह वही कुकर है कुछ दिन पहले हम लोग इसके अंदर एक शुतली पाम को दाल के फोड़ने की कोशिश की थे लेकिन गाइशर यह किदर से भी तूटा नहीं है क्योंकि यह नार्मल वाले कुकिंग करने के हंडी से मिल कंपेर करें तो यह तीन गुना ज्यादा यानिकि तीन गुना मोटा जो मेटल होता है तो आज का टेस्ट यह है कि हमारे पास एक पारफुल दिवालिया नर् इसको रखे चलाने की कोशिश करते हैं कि देखते हैं क्या यह वाले मोटे कुकर को मेल्ट कर पाएगा या नहीं वीडियो को फटाफट से स्टाट कर रहा है आप लोग पूरे देखिए आप लोग देख सकते हो मैंने एक नहीं दो-डो अनर को लगाने वाला हूं क्योंकि कैसे यह डबल पावर मेटल है तो कैसे सिंपली क्या करते हैं आप यह दोनों अनर को यहां पर लगा लेते हैं आप इन दोनों को जलाने की कोशिश करते हैं दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी के लिए एक इनफर्मेशन है हमारे चानल पर 3000 रुपीज क्याश का गिवे में चल रहा है अगर आप लोग अभी तक उसमें पार्टिस्पेट नहीं किये तो कैसे यह वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और एंड स्क्रि लगा दिया है देखते हैं कि क्या है हमारा जो तो कर पाता है या नहीं है कि अधिया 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 एक बार आप लोग देख सकते हो हमारा जो कुकर का हाल है अंदर से क्या हो चुका है यह जो डिवाली का यान कि यह जो पावरफुल दिवाली का अनर यह कुकर को कुछ भी बिगार नहीं पाया है हमने कुछ दिन पहले हमारे वीडियो में दिवाली अनर के ऊपर एक स्टील के ग्लास को रखा था मिट्टी के घड़े को रखा था और यानि कि कुछ ऐसे चीजों को लगाया था तो गाइसर यह जो पावरफुल दिवाली अनर उन चीजों को काफी आसानी से पिगला दिया है लेकिन आज हमारे पास जो यह कुकर है यह काफी मोटा है इसी के कारण शायद यह जो दिवाली अनर इसको कुछ भी बिगार नहीं पाया तो गाइसर आप लोगों को इससे पता चल गए होगा कि इसका जो मेटल होता है काफी मजबूत होता है यानि कि मोटा होता है तो सब्सक्राइब कर दिए हम मिलते इसके नेक्स्ट वीडियो में तब तक लिए जैहिन बाइबाइब